तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tiwariji education में। जैसे कि आपको पता है कि हमारी जो यूनिट सेकंड की फर्स्ट वीडियो है जिसमें हमने democratic regime के बारे में डिस्कस किया था, वो वीडियो पहले ही अपलोड हो चुकी है। अगर आपको वो वीडियो देखी नहीं है तो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, या फिर आप आई बटन में क्लिक करेंगे अभी इस टाइम तो आपको वो वीडियो मिल जाएगी, आप वो वीडियो देख सकते हैं। क्योंकि अगर आपको ये वीडियो समझनी है तो आपको पहले वो वाली वीडियो समझनी पड़ेगी, आपको पहले टॉपिक वाला क्लियर करना पड़ेगा, फिर आपका ये वाला टॉपिक जाके क्लियर होगा। ठीक है दोस्तों, स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। यूनिट सेकंड का कंपेरेटिव रिजीम, इसमें जो अथॉरिटेरियनिज्म और डेमोक्रेटिज्म के बारे में कर रहे थे हम लोग, उसमें हम अपना सेकंड टॉपिक स्टार्ट करते हैं जो है सत्तावादी या फिर ऑथोरिटेरियनिज्म। देखिए दोस्तों, सत्तावादी शासन प्रणाली क्या है? यह एक विशेष प्रकार की विचारधारा से संबंधित शासन प्रणाली है। यानी कि ये जो आइडियल, ये जो शासन की प्रणाली है, इसमें जो राजा होता है या फिर जो इसमें सत्ता का हेड होता है, जो सुप्रीम लीडर होता है, वो किसी एक आइडियोलॉजी बिलीव करता है और उसी आइडियोलॉजी को प्रसारित करने के लिए, प्रचारित करने के लिए सत्ता में वो आता है, जिसका व्यापार, सरकार, बाजार सब चीज़ों पर नियंत्रण होता है। यानी कि उस सभी चीज़ों पर नियंत्रण अपना स्थापित कर लेता है, कोई भी चीज़ उसके अगेंस्ट नहीं जा सकती, हर चीज़ पर उसका नियंत्रण होता है, चाहे सरकार हो चाहे बाज़ार हो, बाज़ार में क्या रेट होंगे वो वही डिसाइड करता है, व्यापार किस देश के साथ करना है, किन चीज़ों का व्यापार करना है, कितना व्यापार टैक्स लगेगा आपका, कितना जो ट्रेड इंपोर्ट है एक्सपोर्ट है उस पर कितना टैक्स लगाना है, ये सब कौन डिसाइड करता है? ये सब डिसाइड करता है वहाँ का राजा या फिर शासक। तो इस प्रणाली को हम लोग क्या कहते हैं? सत्तावादी शासन प्रणाली। यानी कि एक ऐसी शासन प्रणाली जहाँ पर सत्तावादी सोच को बढ़ावा मिलता है। यह किसी व्यक्ति, समुदाय, सेना या किसी के भी द्वारा संचालित किया जाने वाला शासन का स्वरूप है। यानी कोई भी एक व्यक्ति जो शासक ताकतवर होता है वो आता है उभर कर और अपना दबदबा कायम करता है किसी भी देश में। वो कोई व्यक्ति भी हो सकता है, कोई ग्रुप भी हो सकता है, कोई सेना का अधिकारी भी हो सकता है, ये कोई भी हो सकता है। आपने कई बार ऐसे एग्जाम्पल देखे होंगे जहाँ पर सेना ने कई बार देश में कंट्रोल किया है। आपको मैं सत्तावाद के प्रकार बताना चाहूँगा, इसमें एग्जाम्पल्स भी दूंगा आपको मैं। देखिए, पहला तो हो गया व्यक्ति द्वारा, यानी कि जब व्यक्ति ने देश पर शासन स्थापित किया, नियंत्रण स्थापित किया। अब ये जो नियंत्रण होता है ये चुनाव के द्वारा भी हो सकता है या फिर बिना चुनाव के भी हो सकता है। एग्जाम्पल के लिए musolini, musolini जो है ये इटली का शासक था, 1923 में शासक बना था ये। इसने कौन सी पार्टी बनाई थी? इसने फांसीवादी पार्टी बनाई थी। आपने फासिस्ट और नाजिज्म का नाम सुना होगा, तो फासिस्ट जो था वो इटली की आइडियोलॉजी थी, फासिस्ट पार्टी थी, फांसीवादी पार्टी, जो कहाँ पे थी? musolini ने स्थापना की थी इसकी इटली में, 1923 में वहाँ का लीडर बनता है। फिर सेकंड नंबर पर आपने सबने इसका नाम सुना होगा hitler का, जो जर्मनी का शासक था। इसने नाजीवादी पार्टी की स्थापना की थी। अब इसकी आइडियोलॉजी क्या थी? ये एक ही रेस पे बिलीव करता था जो था जर्मन। ये जर्मन रेस को सुप्रीम मानता था।
आर्यंस को सुप्रीम मानता था ये, और जो बाकी लोग थे ज्यूस खासकर उनको ये नीचा मानता था, उनको नीच मानता था। इसने इतनी मारकट मचाई कि जितने ज्यूस थे, ऐसा कहा जाता था कि उस टाइम पर जर्मनी में सारे ज्यूस की लगभग हत्या कर दी गई थी। जो बचे थे वो या तो बाहर भाग गए थे या तो छुप छुप के वो अपना जीवन जी रहे थे। इसके बाद नाम आता है स्टालिन का, जिसने रूस में अपनी तानाशाही स्थापित की थी। देखिए सत्तावादी को ही तानाशाह कहा जाता है, सत्तावादी शासन प्रणाली को ही तानाशाही शासन प्रणाली, अधिनायक तंत्रवादी शासन प्रणाली, ये सब कहा जाता है। इसके बाद हम देखते हैं सेना द्वारा कब कब शासन हुआ है। तो देखो एग्जाम्पल तो उसके बहुत सारे हैं, लेकिन हम कुछ मेजर एग्जाम्पल्स आपके सामने डिस्कस कर रहे हैं। जैसे 1999 में पाकिस्तान में जो परवेज मुशर्रफ थे उन्होंने शासन किया कारगिल वॉर के ड्यूरिंग। उन्होंने क्या किया, 1999 में कंट्रोल ले लिया पाकिस्तान पर, और सेना जो तख्ता पलट होता है वो सेना द्वारा कर दिया गया। आपने पाकिस्तान में कई बार देखा होगा, पाकिस्तान हो चाहे बांग्लादेश हो या कोई भी, ज़्यादातर जो कंट्रीज़ हैं जो गरीब होती हैं या फिर जहाँ का लीडर पावरफुल नहीं होता, वहाँ पे आप ज़्यादातर टाइम देखेंगे तख्ता पलट हो जाता है। जैसे अभी म्यांमार में हुआ था तख्ता पलट। तो ये तख्ता पलट का मतलब क्या है? तख्ता पलट मतलब जो गवर्नमेंट चल रही है, जो गवर्नमेंट रूल कर रही है, उसको हटाकर कोई एक व्यक्ति या सेना का कोई लीडर आकर अपनी पोजीशन स्थापित कर देता है नेता के बजाय, यानी कि लीडर वो जो होता है वो वो आदमी बन जाता है, और जो गवर्नमेंट होती है उसको गिरा के अपनी गवर्नमेंट की स्थापना करता है। बांग्लादेश और अफ्रीका के कई कंट्रीज़ हैं, अफ्रीका के कई कंट्रीज जहाँ पर कई बार जो मिलिट्री रूल है वो लग चुका है, ठीक है। फिर आता है निरंकुश शासन, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति उभर कर आता है जो अपनी निरंकुशता फैला देता है, उस पर कोई अंकुश ही नहीं लगा पाता, उस पर कोई लगाम ही नहीं लगा पाता, वो जो मर्जी वो चाहता है। आप एग्जाम्पल अभी वर्तमान में देख सकते हैं किम जोंग उन का, नॉर्थ कोरिया का, जो निरंकुशवादी शासन कर रहा है, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती, कोई उसके ऊपर रोक टोक नहीं है। क्यों? क्योंकि वो वहाँ का सुप्रीम लीडर है, वो चाहे जो मर्जी वो करता है, वो चाहे तो लोगों का हंसना बंद करा देगा, लोगों का रोना बंद करा देगा। अभी कुछ दिनों पहले आया था, उसके किसी आ, उसके जब पिता की मृत्यु हुई थी या फिर एक लीडर और थे उनकी मृत्यु जब हुई थी तो उसने 25 दिन का वहाँ शोक घोषित कर दिया था, 25 दिन तो कोई हंसेगा नहीं, वहाँ पर लोगों को अधिकार नहीं होते। देखिए सत्तावादी शासन की सबसे बड़ी जो खासियत है, विशेषता, वो यही है कि वहाँ पर अधिकार नहीं होते लोगों के पास, नागरिक अधिकार उनको प्राप्त नहीं होते। जो राजा चाहता है या फिर जो शासक चाहता है वो अपनी मर्जी से वहाँ पर सारे काम करवाता है। ऑटोमन साम्राज्य की निरंकुशता आपने देखी है, जो पूरा रूल ही था रशियन एम्पायर का, ऑटोमन एम्पायर का, फ्रांसिस्को फ्रैंको द्वारा स्पेन में नियंत्रण किया गया था। ये लोग कौन थे? ये लोग एक ऐसे आदमी थे जो जिनका परिवार जो था वो राजा महाराजा को था, बट जब इन्होंने शासन व्यवस्था की स्थापना की, जब इन्होंने अपनी गवर्नमेंट बनाई, तो उन्होंने एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाया कि उन पर लगाम ही कोई ना लगा सके, उनका कोई ऑल्टरनेटिव ढूंढ ही ना सके। इन लोगों ने ऐसी शासन प्रणाली बनाई। अब आप किम जोंग उनको ही देख लीजिए, वो जब तक चाहे तब तक शासन करता है, उसको कोई रोक नहीं सकता। जब तक वो मरेगा नहीं तब तक वो, मुझे तो नहीं लगता कि हटेगा वो अपना आप खुद। आप रूस में भी देख सकते हैं कुछ काइंड ऑफ वहाँ पे भी तानाशाही हम कह सकते हैं थोड़ी बहुत, लेकिन इतना कोई वहाँ पे इतना बड़ा इशू नहीं है जितना बड़ा इशू नॉर्थ कोरिया का है। इसकी कुछ विशेषताओं के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि भाई इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इसकी विशेषताएं क्या है, या फिर आ, आप दोस्तों उसको करेक्ट कर लेना, ये मेरे ख्याल से मैंने गलत लिख दिया है। यहाँ पर इसकी आलोचना आएगी, यहाँ पर आना चाहिए था विशेषताओं के बजाय इसको काट लेना आप। यहाँ पे आपको लिखना है दोष, यहाँ पर आपको क्या लिखना है, दोष, यानी कि जो सत्तावादी प्रणाली है शासन की उसके दोष क्या क्या हैं, उसके डिमेरिट्स क्या क्या हैं, अवगुण क्या क्या है उसके। जो वीडियो देख रहे हैं भाई वो देख लो, करेक्ट कर लेना इसको, बाकी विशेषताओं भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इसमें क्या क्या दोष हैं देखते हैं भाई। देखो पहली बात, इसमें क्या होता है, इसमें एक व्यक्ति या फिर एक गुट का शासन होता है। अब देख, किसी भी देश में यदि एक ही व्यक्ति शासन करता है, एक ही गुट शासन करता है, तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे एक अव्यवस्था फैल जाती है। क्यों? क्योंकि वो अपनी मर्जी से काम करता है, लोगों को इंडिपेंडेंस नहीं मिलती, लोगों को स्वतंत्रता नहीं मिलती, लोगों के पास चॉइस नहीं होती, लोगों के चॉइस है उसका हनन होता है अधिकार का, चुनने का अधिकार नहीं होता उनको। क्यों? क्योंकि एक ही व्यक्ति के पास सारी पावर्स है, वो जो चाहे वो करे। अब आप इंडिया में देख लें, अगर एक ही व्यक्ति के पास सारी पावर्स हो जाएं, मान लीजिए कोई न, जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, वो कल घोषणा करते हैं कि भाई सारी पार्टीज को हम रद्द करते हैं और यहाँ पर किसका शासन होगा, बीजेपी का ही शासन होगा, तो आपके पास क्या कोई चॉइस रह जाएगी? नहीं। क्यों? क्योंकि जो लोग कांग्रेस को सपोर्ट करते थे, जो लोग आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करते थे, उन लोगों को तो यहाँ पर रहने ही नहीं दिया जाएगा, क्योंकि उनका कोई सपोर्ट करने वाला बचेगा ही नहीं। वो किसको सपोर्ट करेंगे? क्यों? क्योंकि एक ही पार्टी है, अगर आप उनसे खिलाफ बोला तो ये आपको मार देगी। अब ऐसा है नहीं, लेकिन ऐसा जिन कंट्रीज में है, मैं वहाँ की बात कर रहा हूँ। आप नॉर्थ कोरिया की बात करें, वहाँ पे क्या है, एक ही व्यक्ति है किम जोंग उन, उसी का शासन है, या फिर एक पार्टी का शासन होता है। चाइना में देख लें आप, चाइना में कम्युनिस्ट पार्टी का शासन है, वहाँ कोई और पार्टी खड़ी नहीं हो सकती, वहाँ पर लोगों को अधिकार नहीं ज़्यादा। शिनजियांग प्रांत में देख रहे हैं मुसलमानों की क्या हालत है वहाँ पर, ठीक है। फिर नाम मात्र का संविधान होता है। देखिए पहली बात तो है, ऐसी कंट्री में ज़्यादातर संविधान होता ही नहीं है, और होता भी है तो सिर्फ नाम का होता है भाई कि हाँ हमारा देश है जिसने संविधान बना रखा है, बट संविधान की वहाँ पर कोई वैल्यू नहीं होती। वहाँ पर जो शासन चलता है वो तानाशाही से चलता है। वहाँ पर नेता जो होता है संविधान को भी फॉलो ही नहीं करता, संविधान के प्रोविजंस जो होते हैं वो लिखे हुए सिर्फ होते हैं या फिर सिर्फ बने होते हैं, उनको कोई फॉलो नहीं करता, ना कोई शासक करता है फॉलो। और अगर लोग आवाज़ उठाते भी हैं तो उनको या तो मार दिया जाता है या तो उनके बाद दबा दी जाती है।
यही जो सबसे बड़ा डिमेरिट है वो सत्तावादी शासन का है। हम लोग कहते हैं कई बार कि भाई एक पार्टी होनी चाहिए, एक पार्टी होनी चाहिए, लेकिन एक पार्टी अगर हो गई या एक व्यक्ति का शासन अगर हो गया तो संविधान की कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी। संविधान में जो आप स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व पढ़ते हैं ना, इसका कोई कुछ, इसका अस्तित्व ही नहीं रह जाएगा। लोग समझ ही नहीं पाएंगे कि हमारे साथ गेम क्या खेली जा रही है। अब नॉर्थ कोरिया के लोग देखिए आप, वो चाह कर भी विरोध नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनके साथ ऐसा गेम खेला गया है, Constitution की कोई वैल्यू नहीं। चाइना में देखिए आप, वहां की मीडिया बिल्कुल रेगुलेटेड है, बिल्कुल उसको गवर्नमेंट रेगुलेट करती है भाई मीडिया को, क्या दिखाना है, कैसे दिखाना है, किसकी आलोचना करनी है, किसकी नहीं करनी है, ये सब कौन कंट्रोल करता है वहां पर? ये सब कंट्रोल करती है गवर्नमेंट। आप कभी नहीं देखेंगे चाइना के न्यूज़ चैनल्स जो हैं वो अपने गवर्नमेंट की बुराई कर रहे हैं। हमारे यहाँ देखिए भर भर की आलोचना की जाती है, आंदोलन होते तो सरेआम दिखाए जाते हैं, किसान आंदोलन हुआ गवर्नमेंट के खिलाफ सरेआम दिखाया गया, लेकिन वहां पर अगर कोई न्यूज़ चैनल ऐसा करता है, कोई व्यक्ति अगर आंदोलन करता है ऐसी कंट्रीज में जहां पे तानाशाही है, उसे या तो मार दिया जाता है या तो उसके चैनल को बंद कर दिया जाता है। फिर अन्य पार्टी या फिर विचार को आगे बढ़ने का अधिकार नहीं होता। भाई देखो, जहां पर भी आपने देखा होगा ना, जहां पर तानाशाही होती है, जहां सत्तावादी शासन होता है, वहां कोई और पार्टी को आगे बढ़ने का अधिकार होता ही नहीं है। पार्टी होती भी है तो नाम मात्र की होती है, उस पार्टी का कोई अस्तित्व ही नहीं रह जाता। क्यों? क्योंकि उस पार्टी के पास एक तो लीडर नहीं होते जो इतना अच्छे लेवल के लीडर हों जो उसका सामना कर सके, और होते भी हैं तो उनको राइट्स ही नहीं दिए जाते। कई बार तो ये होता है भाई, जैसे उनकी सरकार बनती है, अगर किसी को तानाशाही स्थापित करनी है तो वो जितने अपोजिशन के लीडर्स होते हैं सबको जेल में डलवा देते हैं। आप देखेंगे ये जर्मनी में यही हुआ, musolini के टाइम पे यही हुआ। क्या किया गया वहां पर, जो अपोजिशन के लीडर्स थे सबको पकड़ के जेल में डाल दिया। क्यों? ताकि कोई आलोचना करने वाला, विरोध करने वाला, क्रिटिसाइज करने वाला बचे ही ना। क्योंकि लोगों को क्या चाहिए, लोगों को चाहिए अगर विरोध करना है लोगों को तो उनको एक लीडर चाहिए होता है, और उन्होंने उस लीडर को ही जेल में डाल दिया ताकि जो दूसरी पार्टीज हैं वो रूलिंग पार्टी की आलोचना ना कर सकें। तो सबसे बड़ी जो विशेषता है, सबसे बड़ी जो दोष है वो यही है कि भाई जो authoritarian regime होता है या फिर जो सत्तावादी शासन होता है, वहां पर अन्य पार्टी का या फिर अन्य विचार को आगे बढ़ने का अधिकार नहीं होता। अब विचार कहने का क्या मतलब है? मान लीजिए कोई देश है, वहां पर अगर साम्यवादी शासन है तो वहां पर लोकतंत्र का कोई स्थान नहीं है। वहां का जो शासक होगा ना, वो लोकतंत्र की बात करने वाले को क्या कहेगा, अरे भैया जुमलेबाजी कर रहा है, ये देश को बर्बाद कर रहा है, ये देश को बांट रहा है, ठीक है। फिर मीडिया पर पूर्ण नियंत्रण, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि भाई जहां पर भी ये होता है सत्तावादी शासन प्रणाली, वहां मीडिया पर फुल कंट्रोल होता है गवर्नमेंट का, यानी कि सेंसरशिप लागू की जाती है वहां पर। अब सेंसरशिप का मतलब क्या है भाई, टीवी में, रेडियो में, न्यूज़ चैनल्स में आपको जो भी दिखाना है उसे रेगुलेट कौन करेगा, उसे रेगुलेट करेगी हमारी गवर्नमेंट।
किसको क्रिटिसाइज करना है, क्या दिखाना है, ये सब कौन रेगुलेट करता है, कंट्रोल कौन करता है इसको? इसको कंट्रोल करती है गवर्नमेंट। यानी कि मीडिया का जो मीडिया की स्वतंत्रता है उसका हनन होता है, स्वतंत्रता के अधिकार का। मीडिया इंडिपेंडेंट होकर अपनी न्यूज़ को पब्लिश नहीं कर पाती। मीडिया जो होती है वो बायस्ड हो जाती है ऐसे रूल में, और बायस्ड उसे होना पड़ता है, मजबूरन उसे किया जाता है। अनलाइक इंडिया, इंडिया में आप देखिए क्या है भाई, जो मीडिया फुल्ली इंडिपेंडेंट है, वो जिसकी मर्जी उसकी आलोचना करती है, जिसको मर्जी उसको दिखाती है, जिसको मर्जी उसको आड़े हाथों ले लेती है। कई बार मोदी गवर्नमेंट की आलोचना होती है, कई बार कांग्रेस की आलोचना होती है, आम आदमी पार्टी की आलोचना होती है। यहाँ पर सबकी आलोचना की जाती है। अगर अच्छा काम करते हैं तो अच्छा काम भी दिखाया जाता है। बट चाइना में क्या होता है, चाइना में आप देखेंगे क्या है, वहां पर गवर्नमेंट की आलोचना जो प्रेस है, जो मीडिया है, वो नहीं कर सकता। आपने कभी नॉर्थ कोरिया के न्यूज़ चैनल्स का नाम भी नहीं सुना होगा, चाइना के न्यूज़ चैनल्स का आपने नाम भी नहीं सुना होगा। क्यों? क्योंकि इन्हें इंटरनेशनल लेवल पर कोई दिखाया ही नहीं जाता कहीं पर। हमारी मीडिया को देखें, धड़ल्ले से सब जगह देखे जाते हैं। क्यों? क्योंकि इंडिपेंडेंट हमारी मीडिया है, स्वतंत्र मीडिया है। फिर हिंसा व आतंक का माहौल आप जर्मनी में देखें, चाहे इटली में देखें, चाहे आप देखें रशिया में, जब सत्तावादी शासन की स्थापना की गई थी तो हिंसा और आतंक का माहौल पूरे देश में व्याप्त था। अभी भी आप देखें नॉर्थ कोरिया में, नॉर्थ कोरिया में आप देखेंगे भाई, अगर न्यूज़ आप देख रहे हो, फॉलो कर रहे हो इंडिया की न्यूज़, तो आप देख पाएंगे वहाँ पर लोगों में आतंक का माहौल रहता है। लोगों को पता ही नहीं कब उन्हें आके मार दिया जाए, कब उनके यहाँ पे आके औरतों को उठा लिया जाए। हमेशा लोगों पे टेरर का माहौल रहता है। अगर किसी ने सरकार के खिलाफ बोल दिया तो उसे पक्का पता होता है कि मैं एक दो दिन में मार दिया जाऊंगा, इसीलिए कोई बोलता ही नहीं है। आप जर्मनी में देखें, जब नाजिस्ट पार्टी ने अपना रोल, जब अपने रोल स्थापित किया था, स्टैब्लिश किया था, उसके बाद उन्होंने क्या किया, इतने बड़े लेवल पर, इतने भीषण लेवल पर मारकाट मचाई थी पूरे देश में, पूरे जर्मनी में, कि लाखों करोड़ों लोगों को मार दिया गया था वहाँ पर। जितने लोग ज्यूज थे, जो ज्यूइज्म को फॉलो करते थे, उन्हें क्या होना पड़ा, या तो वो छोड़ के भागे या तो उन्हें गैस के चैम्बर्स में डाल दिया गया। कितने बड़े लेवल पर हिंसा वहाँ पे मारकाट मचाई गई। क्यों? क्योंकि बोलने वाला नहीं था, कोई क्रिटिसाइज करने वाला नहीं था। अगला पॉइंट, सत्तावादी शासन में सभी गुट, सभी गुटों व संघों पर सरकार का नियंत्रण होता है। जितने भी जितने भी वहाँ पे ग्रुप्स बनते हैं, जितने भी यूनिट्स होती हैं, सब पर किसका कब्जा होता है, सब पर कंट्रोल होता है गवर्नमेंट का। आप देखेंगे कि इन गवर्नमेंट की ना, हर गवर्नमेंट की एक आइडियोलॉजी होती है। अगर कोई ग्रुप उस आइडियोलॉजी को फॉलो नहीं कर रहा है तो उसे क्या करते हैं, या तो बैन कर देते हैं या उस पर प्रतिबंध लगा देते हैं, उसे बहिष्कार करते हैं उसका, है ना। आपको ये कई जगह एग्जाम्पल्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन इंडिया में आपको एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे।
कांग्रेस की सरकार होगी तो आरएसएस बैन होगा, बीजेपी की सरकार होगी तो जमीयत बैन होगा। हालांकि नहीं किया जाता है इंडिया में इतना। इंडिया में क्यों? इंडिया क्या है? इंडिया लिबरल कंट्री है। इंडिया में सभी देशों को, सब सभी धर्मों को सब प्रकार के अधिकार प्रदान है। यहाँ पर कोई इतना बोलने वाला नहीं है। लेकिन बाहर आप देखेंगे ना भाई, बाहर तो इतने बड़े लेवल पर इतने मतलब लोगों को बिल्कुल कोई राइट ही नहीं दिए जाते हैं। कोई ग्रुप बना, अगर वो ग्रुप, उस ग्रुप की जो आइडियोलॉजी है वो आइडियोलॉजी अगर गवर्नमेंट के अगेंस्ट जा रही है तो गवर्नमेंट क्या करेगी, उसके लोगों को या तो मरवा देगी या तो उस ग्रुप पर बैन लगा देगी, घोषणा कर देगी जहां देखे वहां गोली मारो उन लोगों को। ठीक है, अगला पॉइंट, मानव अधिकारों की कमी। सबसे बड़ा पॉइंट है ये, जहां पे सत्तावादी शासन होगा ना वहां मानव अधिकार की बहुत कमी होगी। लोगों को जानवरों की तरह ट्रीट किया जाता है। भाई क्यों ना बात करें हम जर्मनी की, जर्मनी में ऐसा किया गया था, लोगों को भर भर के गैस के चैम्बर्स में डाल दिया गया, ट्रैक्टर में बोगियों भर भर के लोगों को भेजा जाता था ट्रेन में। कहां पर? उनको बोला जाता था कि भाई आपको क्या कर रहे हैं, माइग्रेट कर रहे हैं हम लोग, या इस जगह से लेकर दूसरी जगह पे जा रहे हैं, लेकिन उनको कहाँ लेके जाया जाता था? गैस चैम्बर्स में। क्यों? पशुओं की तरह उनको भरा जाता था। आप वहां के लोगों की हालत देखेंगे, सिंगल पसली जो बोलते हैं, सिंगल पसली, और लिटरली वो लोग सिंगल पसली दिखते थे। क्यों? उन्हें खाना पीना नहीं दिया जाता था। ज्यूस को, ज्यूस की बात करें या फिर जो अपोजिशन पार्टी के लीडर्स थे उनकी बात करें, उनका पता ही नहीं चला कि वो लोग गए कहाँ। भाई उनको या तो मार दिया गया या तो ऐसी जगह भेज दिया गया जहाँ उनका पता ही ना चले। आप इंडिया में ही देख लें, इंडिया में जब अंग्रेजों ने शासन स्थापित किया था अपना, उस टाइम पे क्या था, इतने बड़े लेवल पर लोगों को मारा जा रहा था और लीडर्स को कहाँ भेजा जाता था? रंगून। रंगून में इनकी अंग्रेजों की ताई बैठे रहती थी ना, रंगून भेज देते थे हमारे सैनिकों को, हमारे राजाओं को। पता नहीं भाई क्या मतलब, मानव अधिकारों की तो बात ही नहीं की जाती तानाशाही में। मानव है क्या? राजा सिर्फ एक मानव को जानता है, वो है राजा खुद। उसके अलावा ना वो प्रधानमंत्री को जानता है, ना राष्ट्रपति को जानता है, ना किसी को। वो क्या करता है भाई, सिर्फ मैं ही हूं जो मानव है, बाकी सब क्या है, जानवर। कोई अधिकार नहीं, कोई स्वतंत्रता नहीं, समानता नहीं, भाईचारा नहीं। फिर सामाजिक, राजनीतिक एवं आर्थिक अधिकारों का लुप्त होना। देखो अधिकार ना सामाजिक अधिकार कोई, आप ग्रुप नहीं बना सकते, सड़कों पर इंडिपेंडेंट आप घूम नहीं सकते, बात नहीं कर सकते इंडिपेंडेंट आप। भाई आपकी बोली तक पे कंट्रोल होता है।
कैसे? आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई टिप्पणी नहीं कर सकते, अगर कर दी ना तो उसी दिन उसी टाइम गोली मार दी जाएगी, पता चल गया तो। फिर राजनीतिक तौर पर कंट्रोल होता है, राजनीतिक अधिकार प्राप्त नहीं होते, किसी और बंदे को पार्टी बनाने का अधिकार नहीं है। वोट दिया, वोट की कोई वैल्यू नहीं है, वोट तो कराते ही नहीं है लोग ज़्यादातर। नॉर्थ कोरिया में देखो कौन से वोट होते हैं, होंगे भी तो उसकी कोई इज्जत नहीं होती, वैल्यू नहीं होती उस वोट की। आर्थिक अधिकार प्राप्त नहीं, गरीबों को तो भाई बिल्कुल, जो अमीर है चलो वो तो अपना काम चला भी लेते हैं, दूसरे देश में चले गए व्यापार कर लिया, लेकिन जो नए नए उद्यमी नए नए उभर रहे हैं उनको कोई आर्थिक अधिकार नहीं, अपना बिजनेस नहीं खोल सकते। बिजनेस खोलेंगे तो गवर्नमेंट के अंडर ही, गवर्नमेंट की पॉलिसीज को फॉलो करके खोलेंगे वो लोग। फिर बात करते हैं हम उसकी, उसकी विशेषताओं की, गुण की, कि जो Authoritarian Regime है इसके मेरिट्स क्या है, गुण क्या है। पहला देखो, ऐसी सरकार में ना नीति निर्माण में बिल्कुल समय खर्च नहीं होता भाई। जब मन किया जो बिल लाना था ले आए, पास कर दिया। इंडिया की तरह नहीं, बिल आया, हाँ भैया कौन सा है, फार्मर बिल, किसान बिल, गया भैया राज्यसभा में, लोकसभा ने पास कर दिया, गया राज्यसभा में। राज्यसभा में क्या हुआ, बैठे थे भैया लोग विपक्षी दल के भी, वो छोड़ो विपक्षी दल, राज्यसभा लोकसभा छोड़ ही दो भाई, यहाँ बैठे थे नॉर्मल पीपल, लोग, जनता। जनता ने क्या किया, राकेश टिकैत डकैत सबसे बड़ा, क्या किया भैया, आंदोलन, कौन सा, किसान आंदोलन। अब ये किसान आंदोलन कितने समय तक चला, खुद ही सोच लो भाई। जब पॉलिसी लागू होनी थी अच्छे से लागू नहीं हो पा रही थी, लोग मान नहीं रहे थे उसे। क्यों? क्योंकि लोकतंत्र है। अगर प्रजातंत्र होता, क्या बोलते हैं, अगर राजतंत्र होता या तानाशाही होती, सत्तावादी शासन होता ना, तो डंडे मार के लागू कराया जाता ये बिल। लेकिन क्यों नहीं लागू करा पाए, क्यों वापस लेना पड़ा? क्योंकि यहाँ पे था लोकतंत्र, जनता का शासन। लोकतंत्र में हम लोग पैदा हुए, सबसे बड़ी खुशनसीबी है हमारे लिए कि लोकतंत्र पैदा हुए हैं। अगर हम लोग पैदा हुए होते ना भैया ऐसे देश में जहाँ पर सत्तावादी शासन होता, छील दिए जाते हमारे गुर्दे। ठीक है, ये जो लोग बड़ा हांडते फिर रहे हैं ना, हाँ भैया सरकार हमारे कंट्रोल में है, सरकार तो हम चलावे हैं। विपक्षी दल वाले चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं सरकार तो असली हम चलावे हैं, ये मोदी क्या करे है। भैया अगर यहाँ पे सत्तावादी शासन होता ना, अच्छे से छील दिए जाते तुम्हारे गुर्दे। ठीक है, क्या होता है, कोई पॉलिसी लागू करनी है, नीति निर्माण, उसमें बहुत समय बहुत समय खर्च होता है लोकतंत्र में, और इसमें कोई समय खर्च नहीं। जब मर्जी तब राजा नया बिल ले आया, जब मर्जी तब पॉलिसी बना दे। नहीं भैया कल से रात में लोगों का घूमना फिरना बंद। अब बंद मतलब बंद, कोई इस पर डिबेट नहीं होगी, कोई लोगों का आंदोलन नहीं होगा, हुआ भी तो मार दिए जाएंगे।
ठीक है। फिर दूसरा, स्थिर सरकार। देखो यहाँ पे क्या होता है, जब भी कोई रूल अपना स्टैब्लिश करता है ना, कोई राजा, कोई आदमी या फिर कोई आ, सेना का अधिकारी, तो वो सबसे पहले तो ख़त्म करता है इलेक्शंस को। इलेक्शन को क्या करता है, बाइकॉट। और इसकी जो गवर्नमेंट होती है ना, ये बहुत टाइम तक स्थिर रहती है, बनी रहती है, पाँच छः दस बारह ऐसे सालों में, ठीक है। पाँच साल लगातार बनी रही, छः साल लगातार बनी गया, दस साल बनी रही, बारह साल बनी रही, या फिर बनी रही है हमेशा के लिए, इसका बेटा भी यही करेगा, ठीक है। तो क्या होता है, स्थिर सरकार आती है यहाँ पर। ये नहीं कि भाई इलेक्शन के बाद दूसरा आदमी आ गया, केंद्र में कोई है, राज्य में कोई है, दोनों आपस में मेल ही नहीं है, ठीक है। फिर संकट के समय अधिक प्रभावी शासन प्रणाली। अब देखो कहीं पे बाढ़ आ गई, या फिर कहीं पे कुछ भी आपदा आ गई, तो वहाँ पर क्या होगा, जल्दी से ये लोग वहाँ पे राहत सामग्री पहुँचा पाएंगे, जल्दी से कोई एक्शन ले पाएंगे। इंडिया की तरह नहीं भाई बैठक होगी, उस बैठक में देखते कितने लोग आ रहे हैं, हाफ लोग आए कि नहीं आए, आधे परसेंट पचास परसेंट लोग आए कि नहीं आए, और आए भी हैं तो उनकी क्या राय है, क्या सहमति है, क्या बोल रहे हैं, क्या मीटिंग बन रही है, क्या प्लानिंग बन रही है, क्या योजना बन रही है, बहुत टाइम लगता है, ठीक है। तब तक तो लोग मर भी जाते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, जैसी आपदा आई तुरंत इंस्टेंट एक्शन लिया जाता है। फ़ोन किया भाई डिपार्टमेंट को, हाँ भाई वहाँ पे ये सामान भेजो, वहाँ पे ये रसद का सामान भेजो, तुरंत काम होते हैं, ठीक है। फिर यह प्रणाली राष्ट्रीय एकता पर जोर देती है। देखो चाहे वहाँ पर नाजिज्म की बात हो, चाहे फासिज्म की बात हो, सबने किस पे जोर दिया, नेशनल यूनिटी पर, राष्ट्रीय एकता पर। जो hitler था, hitler ने क्या कहा, हमें चाहिए एक ऐसी कंट्री जहां पर सिर्फ कौन हो, गोरे रेस के बंदे हो। अब गोरे भी कौन से, आर्यन रेस। आर्यन रेस को वो सुप्रीम रेस मानते थे। ये लोग ज़्यादातर टाइम कोशिश करते हैं कि हमारी जो यूनिटी है वो बनी रहे। आप चाहे देख ले पाकिस्तान में जब परवेज मुशर्रफ ने शासन किया था, कितने हिंदुओं को मारा गया। क्यों? क्योंकि वो लोग चाहते थे कि भाई हमारी जो कंट्री है तो पहले से ही हम डिसाइड कर चुके हैं, हमने घोषणा भी करी है कि हमारी कंट्री जो है वो मोमडन कंट्री है, मुस्लिम कंट्री है, तो यहाँ पे हिंदुओं का क्या काम है, ठीक है। मतलब ये लोग पूरे देश में एक जैसे बंदों को ही रहने के लिए एलिजिबल मानते हैं और दूसरे बंदे जो हैं दूसरे रेस के हैं, दूसरी कास्ट के हैं, कम्युनिटी के हैं, उनको मार देते हैं, या तो उन्हें बोलते हैं भैया यहाँ से कल्टी बोलो पहली फुर्सत में। फिर उद्यम में एकाधिकार का कोई स्थान नहीं, यानी जो सत्तावादी शासन होता है ना, यहाँ पर इंडस्ट्री में कोई अपनी मोनोपोली स्टैब्लिश नहीं कर सकता, एकाधिकार किसी का नहीं, मोनोपोली सिर्फ उसी की होगी, व्यापार सिर्फ वही करेगा, ट्रेड सिर्फ वही करेगा, कंपनी सिर्फ वही बनाता है यहाँ पर जिसको सपोर्ट होता है गवर्नमेंट का। गवर्नमेंट के सपोर्ट के बिना यहाँ पर कुछ भी नहीं हो सकता।
अगला पॉइंट हम देखते हैं कि सामाजिक व आर्थिक फैसलों को साहस से लागू किया जाता है। देखो सत्तावादी सरकार में ना चाहे सामाजिक फैसले हो या आर्थिक फैसले हो, कोई भी कानून लाना हो, कोई बिल लाना हो, ठीक है, चाहे वो इकोनॉमिक से रिलेटेड हो, चाहे वो सोशल से रिलेटेड हो, सोसाइटी से रिलेटेड हो, सारे बिल ना मतलब बिना किसी डर के अप्लाई किए जाते हैं। क्यों? कोई आलोचना करने वाला ही नहीं है। भाई सोसाइटी में कोई मान लो तुम्हें कल से हम आ, मैं मान लो शासक हूँ, मैंने कहा कल से मुझे पूरे हमारे इंडिया में जगह जगह पर क्या चाहिए, मेरे को पैंसठ टाइप के ग्रुप्स चाहिए जो किसको फॉलो करते हो, जो सपोर्ट करते हो मेरी पार्टी को, ठीक है, मेरी पार्टी को सपोर्ट करते हो। ऐसे पैंसठ ग्रुप्स मुझे बने हुए चाहिए पूरे इंडिया में, और दिल्ली से मुझे चाहिए पच्चीस ग्रुप्स। मैं दिल्ली में क्या करूँगा, जितने मेरे सहयोगी हैं सबको कॉल करके बोलूँगा भाई मुझे पच्चीस ग्रुप चाहिए तो चाहिए, अगर नहीं मिले तो तुम कल्टी हो लो, ठीक है। फिर चुनाव के समय होने वाले खर्च और समय की बचत। अब देखो लोकतंत्र में क्या था, सबसे बड़ी कमी लोकतंत्र की पता क्या है, आप जब देखोगे ना पूरे भारत में आप देख लो कहीं ना कहीं चुनाव आपको हमेशा मिले रहोगे, चाहे पंचायत का चुनाव हो रहा होगा उस टाइम पे, मुख्यमंत्री का चुनाव हो रहा होगा, म्यूनिसिपैलिटी का चुनाव हो रहा होगा, प्रधानमंत्री का चुनाव हो रहा होगा, मध्यावधि चुनाव हो रहा होगा, मतलब हर टाइम पे ना इलेक्शन चलते ही चलते रहते हैं पूरे टाइम। अब उसमें इतना पैसा खर्चा होता है, करोड़ों करोड़ रुपया ना एक एक प्रत्याशी खर्चा करता है। दिल्ली की बात करो, दिल्ली में ना जितने प्रत्याशी होते हैं पाँच करोड़ से कम रुपया कोई खर्चा नहीं करता। मतलब देख लो कितने पैसे खर्चा हो रहा है और कितना समय जा रहा है हमारा। आधे युवा तो इसमें लगे रहते हैं भैया हमारी पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, पैसा ले लेंगे आठ सौ रुपया एक हज़ार रुपया दिन का, पढ़ाई लिखाई करेंगे उसमें घूमते रहेंगे। मतलब समय की बर्बादी भी और पैसों की बर्बादी भी। बट सत्तावादी में क्या है, इलेक्शन की चिंता ही नहीं है, इलेक्शन कराओ चाहे ना कराओ, और कराने भी हो तो नाम मात्र इलेक्शन है, वो कोई वैल्यू नहीं है उसकी। तो पैसा और भाई इसमें पैसा और समय हर चीज़ की क्या होती है, बचत होती है। अब देखो ये चार्ट ना आपको अपने जो एग्जाम है आपको उसमें बनाना ही बनाना है। ये क्या है, ये कंपैरेटिव आपका स्टडी है किसकी, Authoritarian Regime की और democratic regime की। पहला पहला पॉइंट आप अब समझाऊंगा ना, आपको समझाने की जरूरत नहीं है, सारे पॉइंट्स मैंने कवर कर लिए हैं, ठीक है, बस ऊपर ऊपर से बोलता जाऊंगा, आप अपने आप समझ में आ जाएंगे। इसकी पीडीएफ जो है डलवा दूंगा भाई टेलीग्राम, आप नीचे लिंक है ज्वाइन कर लेना उसको, आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है, ज्वाइन करके मैं पेपर अच्छे से आप आंसर लिख सकते हो। पहला पॉइंट क्या है तुलना का, नीति निर्माण में जनता की सहमति आवश्यक नहीं होती। देखो Authoritarian Regime में क्या है, जो पॉलिसी बनानी है उसमें जनता की कोई राय नहीं लेनी हमें, मर्जी हमारी, जनता से पूछे चाहे ना पूछे। लेकिन वहीं लोकतंत्र की बात करें, अगर भैया जनता की मर्जी के खिलाफ ले आए ना गलती से कुछ, उसी टाइम क्या होनी है, सरकार गिर जानी है, तुरंत आंदोलन उठ जाएगा, किसान आंदोलन, छात्र आंदोलन, पता नहीं कितने कितने प्रकार के आंदोलन यहाँ होते रहते हैं।
क्यों होते हैं? क्योंकि जनता जो होती है वो सहमत नहीं होती सरकार के नीति से, ठीक है। वहीं अगर हम यहाँ बात करें Authoritarian Regime में, इसमें क्या होता है, नीति में जनता की सहमति ज़रूरी ही नहीं है। फिर शक्ति का केंद्र एक व्यक्ति या फिर समूह के हाथ में होता है सत्तावादी शासन में, ठीक है। यहाँ पे आप हिंदी में लिख सकते हो सत्तावादी, भैया इतनी दिक्कत नहीं है हिंदी इंग्लिश की, ठीक है, बहुत ईजी है ये, रोना मत भैया, हिंदी निधि इंग्लिश निधि, ठीक है। शक्ति का केंद्र एक व्यक्ति के हाथ में होता है, यहाँ पर शक्ति का केंद्र जनता के हाथ में होता है। अगर जनता की ख्वाहिशों की पूर्ति नहीं हुई, जनता की इच्छा की पूर्ति नहीं हुई, तुरंत आपकी सरकार गिर जानी है, आपके खिलाफ आंदोलन उठ जाएगा, मध्यावधि चुनाव करने पड़ेंगे भैया, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, Authoritarian Regime में शक्ति का केंद्र एक व्यक्ति के हाथ में होता है, एक व्यक्ति या फिर समूह। अब उसकी मर्जी है, वो चाहे जो करे, आप उसको रोक नहीं सकते, ठीक है। और रोका तो शूट द ऑर्डर हो गया नहीं, ठीक है, फिर यही गाना बजाते रहना, शूट द ऑर्डर हो गया। तीसरा पॉइंट, राजनीतिक, सामाजिक व आर्थिक अधिकारों की कमी। भाई पढ़ के आपको इतनी देर से समझा रहा हूँ, अब तो ये समझ में आ ही गया होगा कि Authoritarian Regime में क्या होता है, शक्तियों का, अधिकारों का अभाव होता है। आपको राजनीतिक शक्ति यानी कि चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं होगा, प्रतिनिधित्व करने का अधिकार नहीं होगा, पार्टी बनाने का अधिकार नहीं होगा, विपक्षी दल में बैठने भी आपके कांपेगी किसके खिलाफ बैठे हैं, ठीक है। लेकिन लोकतंत्र में सभी प्रकार के अधिकार सबको मिलते हैं, घूमने फिरने की स्वतंत्रता, पार्टी बनाने की स्वतंत्रता, कोई मर्ज, जो मर्जी वो पार्टी बना लो, ठीक है, कोई योग्यता ही नहीं है पार्टी बनाने के लिए। तो पांचवी पास हो, अरे फेल हो कोई बात नहीं, अनपढ़ हो क्या, सब बनाओ पार्टी। यार मर्दवा क्या बात करते यार, जो मर्जी वो बनाओ पार्टी, जो मर्जी वो इलेक्शन में लड़ो, निर्दलीय खड़े हो जाओ, पार्टी नहीं बनानी तो। चौथा पॉइंट, सत्तावादी शासन में क्या होता है, कला व साहित्य का विकास रुक जाता है, कोई नया काम नहीं होता कल्चर में, आर्ट एंड कल्चर तो बिल्कुल ठप पड़ जाता है। लेकिन यहाँ क्या होता है, लोकतंत्र में आर्ट एंड कल्चर का विकास होता है, ठीक है। ये पॉइंट ऐसे इसको ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं है भैया, आपको खुद ही समझ जाओगे। पांचवा पॉइंट, यह विश्व शांति के लिए खतरा होता है। देखो अभी नॉर्थ कोरिया के देख लो, इससे कोई देश मिलता है ना, ऊपर ऊपर से हंसमुख के बात करेगा, जहाँ अपने देश पहुँचा बस अरे नॉर्थ कोरिया को हम ये कर देंगे, नॉर्थ कोरिया अपने लोगों को अधिकार नहीं दे रहा, ये नहीं दे रहा, वो नहीं दे रहा, ठीक है। मतलब ये विश्व में शांति के लिए खतरा होता है। ऐसे देश क्या होते हैं, ऐसी जो शासन प्रणाली होती है ना, इसमें जनता की खुशी नहीं होती, इसमें पड़ोसियों से संबंध अच्छे नहीं होते। आप नॉर्थ कोरिया का देखें, साउथ कोरिया से इतनी तगड़ी दुश्मनी चलती है उन लोगों की। लेकिन मैं लोकतंत्र की बात करें तो सबके साथ क्या होते हैं, रिलेशंस अच्छे होते हैं। सत्ताधीश शासन में क्या होता है, मानव मानवता के लिए खतरा है ये, इसमें मानव को कोई अधिकार ही नहीं है। वहीं अगर हम लोकतंत्र की बात करें, इसमें मानवता पर बल दिया जाता है, मानववाद की बात की जाती है।
मानव को ही सुप्रीम माना जाता है, मानव अधिकारों की चर्चा की जाती है यहाँ पर, ठीक है। सातवां पॉइंट, धार्मिक अधिकारों में आस्था पर विश्वास नहीं होता इन लोगों का। ये अपने अगर धार्मिक विश्वास होता भी है ना तो अपनी पार्टी का, सिर्फ अपने धर्म का। मान लो कोई राजा है वो चर्च का है तो क्या करेगा, बाकी सभी धर्मों को ना वहाँ पे बंद कर देगा, ठीक है। कोई शासक है वो क्या है, वो एक गुट को फॉलो करता है, धर्म को फॉलो करता है, दूसरे धर्म को क्या चाहेगा वो, भाई ये धर्म स्टैब्लिश ही ना हो, यहाँ स्थायी इसका कुछ हो ही ना, ठीक है। वहीं लोकतंत्र में क्या होता है, धार्मिक अधिकारों को बल मिलता है। यहाँ पे किसी बात की जाती है, यहाँ पे बात की जाती है पंथ निरपेक्षता की, धर्म निरपेक्षता की बात की जाती है। सभी धर्म क्या है, स्वतंत्र हैं, यहाँ सांप्रदायिकता की बात होती है। आठवां पॉइंट, संस्कृति के विश्वास पर, संस्कृति के विकास पर जोर नहीं दिया जाता, यहाँ कोई कल्चर डेवलपमेंट नहीं होता, पहले आपको बता दिया, ठीक है। जबकि लोकतंत्र में क्या होता है, वैश्विक संस्कृति से जोड़ने का मौका मिलता है, ठीक है। वैश्विक संस्कृति क्या है, जब ग्लोबलाइजेशन आपको पढ़ाऊंगा ना तो ग्लोबल कल्चर के बारे में आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो इंतजार करो उस वीडियो का, ग्लोबलाइजेशन के ऊपर एक बहुत ही बड़ी वीडियो, आपकी बहुत अच्छी वीडियो आएगी जिसमें आपको पूरा ग्लोबलाइजेशन का ना पूरा टॉपिक कवर हो जाएगा, ठीक है। फिर जो सत्तावादी शासन होता है इसमें आलोचना का अधिकार नहीं होता, जबकि लोकतंत्र में भर भर के आलोचना करो भैया गवर्नमेंट की, जितनी गाली देनी उतनी गाली दो, ठीक है। ये थी भाई आपकी आज की वीडियो सत्तावादी शासन की। I hope आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी भाई, पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें हमारे वीडियो को, कमेंट कर दें भाई कैसा लगा आपको हमारा पढ़ाने का स्टाइल। अगर कुछ इंप्रूवमेंट आपको चाहिए तो आप वो कमेंट में बता दो, मैं पक्का कह रहा हूँ आपको इंप्रूव करके आपको वीडियो आगे की जो आने वाली है वो अपलोड आपके अकॉर्डिंग होगी, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें जरूर, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।